अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, 10.6 लेक्चर के साथ हम इस वक्त डिस्कशन स्टार्ट कर रहे हैं टेलीस्कोप पे। Astronomical telescope is a telescope which is used to see heavenly object. It is a telescope used to see heavenly objects clearly. अच्छा, हेवन आमतौर पे हम जन्नत को कहते हैं, तो वैसे हेवनली ऑब्जेक्ट्स का मतलब आसमान पर मौजूद ऑब्जेक्ट्स होता है। अच्छा, अब <clears throat> ये तो इसका मुख्तसर सा तारुफ है। होती क्या है, ये एक टेलीस्कोप है जो कि आसमानी चीज़ों को देखने के लिए इस्तेमाल की जाती है। Construction wise, construction, it consists of two lenses. अच्छा, पहला सेंटेंस आप क्या लिखेंगे, it consists of two lenses, one is called objective. अच्छा, पूरा सेंटेंस ना खुद लिख लेना, मैं चाह रहा हूँ कि वीडियो का साइज़ लंबा ना हो। It's one lens is called objective, its focal length is large, this focal length F O is larger than the focal length of eyepiece. The second lens is called eyepiece, which has a smaller focal length. Uh, <clears throat> ये तो कंस्ट्रक्शन हो गई इसकी। वर्किंग में क्या लिखेंगे, the objective makes a real inverted object of the astronomical object at its focus, and this image, this inverted image acts like an object for the eyepiece, and eyepiece it makes its virtual, virtual and enlarged object, ठीक है, as shown by the figure. अच्छा, ये पूरा सेंटेंस आप लिख देंगे तो उसके बाद आपने डायग्राम बनानी है। अच्छा, वर्किंग कंस्ट्रक्शन आप कहीं से भी लिख सकते हैं, एक दो लाइनें लिखनी होती हैं। असल में वर्किंग कंस्ट्रक्शन जो है वो मेजर कंसर्न नहीं होता, जो फाइनल पेपर होता है उनका होता ये है कि Magnification आप ड्राइव करें। तो Magnification ड्राइव करने के लिए जो फार्मूला ड्राइव करते हैं हम, उसके लिए ये पहला लेंस बनाया, इसका नाम है ऑब्जेक्टिव।
अच्छा, अब दूर से जो ऑब्जेक्ट्स आत-, जो रेज आती हैं उनको आप ऐसे बना दें ना किसी भी एंगल पर, और एक रे ऑफ लाइट यहाँ ऑप्टिकल सेंटर से लेके आ जाएं। अब ये हम फ़र्ज़ कर लें कि चांद से ला-, रोशनी आ रही है, ठीक है। किसी भी जगह पर आप बना दें इमेज। इस इमेज पे मैं, क्योंकि बुक में उसने लिखा है क्यू आई, तो मैं लिख रहा हूँ क्यू आई, और ये जो पॉइंट है इसका नाम बुक में उसने एक्स वन लिखा है तो मैं भी एक्स वन लिख देता हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कुछ भी लिख दें। अब ये जो, ये जो रेज आ रही हैं सितारे से, चांद से, कहीं से भी, <clears throat> दूसरी रे को यहाँ ज्वाइन कर दें इस ऑब्जेक्ट के हेडर के साथ। होता यह है कि दु-, जो भी दूर का ऑब्जेक्ट होता है इनफाइनाइट डिस्टेंस पर, बहुत ही ज़्यादा दूर पर, लेंस उसका इमेज अपने फोकस पर बनाता है, ठीक है। तो ये खासियत होती है। आपने कभी हाथ में लेंस लेके भी देखा होगा कि अगर आप सूरज का इमेज बनाते हैं, जैसे बच्चे हाथ जलाने के लिए लेंस सूरज की रोशनी में रख के दूसरे का हाथ सामने रखते हैं, तो उस वक्त सूरज का इमेज जो होता है ठीक फोकस पर बनना होता है। तो ये जो डिस्टेंस है जिसे हम क्यू कहने के आदी हैं, ये बेसिकली बनेगा फोकस पर, एफ ओ के इक्वल होगा। और पी ई कहाँ है, चांद का फासला इस लेंस से कितना है, तो मैं उसको इनफाइनाइट भी कह सकता हूँ। इनफाइनाइट का साइन ऐसे बनता है, ठीक है। तो ये ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई ज़रूरत है नहीं वैसे इसकी। अच्छा, ये जो एंगल है ये वाला, ये एंगल बन रहा है ऑब्जेक्ट का एंगल, ठीक है, एंगल सबटेंडेड बाय ऑब्जेक्ट, इसका नाम है अल्फा, ठीक है। अच्छा, अब मैं दूसरा लेंस बनाता हूँ, और ये, ये गलती होगी मुझसे कि मैंने यहाँ लिख दिया, बारह, ये आ गया दूसरा लेंस। ये जो बीच की मैं लाइन बना देता हूँ अपने <clears throat> आसानी के लिए, इसे मिटा दिया कि नहीं अगर आप बनाने के आदी हैं तो। अच्छा, ये एक्स टू आ गया, ये जो पॉइंट है ऑप्टिकल सेंटर, इसका नाम एक्स टू रख दिया इन्होंने। <clears throat> यहाँ से आपने वही काम करना है जो आपने कंपाउंड माइक्रोस्कोप में किया था। ये एक सीधी लाइन लें, आगे से डॉटेड लाइन दे दें, और यहाँ से एक रे आप यहाँ ले आएँ। अच्छा, जहाँ ऑब्जेक्ट बनाना चाहते हैं वहाँ बना डालें पहले, ठीक है। और इस ऑब्जेक्ट को बनाने के बाद ये जो, ये जो पॉइंट होता है इसको इससे ज्वाइन कर दें।
ये डायग्राम बन गई इसकी, ठीक है, यानी आपके <clears throat> आधे नंबर इस डायग्राम पर ही हो गए। अच्छा, ये जो चाँद का ये जो इमेज है ये आई ऑब्जेक्टिव के फोकल लेंथ पे बनता है, और ये जो माइक्रोस्कोप है इसे ऐसे एडजस्ट किया जाता है कि ये जो आई पीस है इसका फोकस भी यहीं आ रहा होता है, यानी दोनों फोकस ओवरलैप हो रहे होते हैं। तो ये जो डिस्टेंस है जिसे हम पी ई कहने के आदी हैं, ये focal length of eye piece के इक्वल ही रहेगा, यानी इस ऑब्जेक्टिव का फोकस भी यही है और इस आई पीस का फोकस भी यही है। अच्छा, ये जो एंगल है ये वाला, ये कहलाता है बीटा और इसे कहते हैं एंगल सबटेंडेड बाय इमेज। ये इमेज का एंगल है, इसे बीटा से जाहिर करते हैं। अच्छा, फाइनल जो इमेज है ये वाला, इसके साथ आप आई, ये मैंने क्यू लिखा था, ये क्यू डैश और I dash रख दें, क्योंकि बुक में ऐसे नाम दिए मैंने इसलिए ऐसे लिख दिए। अच्छा, अब <coughs> एंगुलर Magnification किसके इक्वल होती है? एंगुलर Magnification इक्वल होती है बीटा डिवाइडेड बाय अल्फा, यानी कि बीटा डिवाइडेड बाय अल्फा ऐसे भी लिख सकते हैं इसे। अब अगर मैं बीटा और अल्फा की वैल्यू मालूम कर लूँ इस ट्रायंगल से <clears throat> तो उन्हें यहाँ रख दूंगा तो मेरे पास Magnification of Astronomical Telescope आ जाएगी। तो अब क्या करते हैं कि ये जो डायग्राम है इसके लिहाज से देखें, ये मैं लिखता हूँ टेंजेंट ऑफ अल्फा, ये किसके इक्वल होगा? इक्वल होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अल्फा है किधर? ये रहा। अल्फा के सामने क्या है? ये, ये परपेंडिकुलर होगा, तो परपेंडिकुलर आ गया ऊपर, यानी कि क्यू आई, I Q भी लिख सकते हैं। <clears throat> अच्छा, बेस कहाँ होगा इसका? ये एंगल है, एंगल के सामने परपेंडिकुलर, तो ये इसका बेस हो गया ये वाला। और इस बेस की, की लेंथ देखें ऊपर क्या आ रही है, एफ ओ, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ एफ ओ। तो टेंजेंट ऑफ अल्फा मेरे पास आ गया Q I divided by F O. अच्छा, अब क्या समझते हैं चाँद कितना दूर है आपसे? बहुत दूर है। तो जब बहुत दूर के ऑब्जेक्ट का ये एंगल जो होगा ये इंतहाई छोटा होगा, तो इसलिए आप लिख सकते हैं फॉर smaller angle. Simple pendulum में हमने किया था कि स्मॉलर एंगल के लिए टेंजेंट अल्फा की वैल्यू अल्फा के इक्वल होगी, यानी टेंजेंट ऑफ थीटा की वैल्यू थीटा के इक्वल होती है। सिंपल पेंडुलम में हमने ये अजम्पशन की थी, वहाँ डिस्कस भी किया था। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ इसकी जगह ये जो टेंजेंट अल्फा लिखा हुआ है, therefore tangent alpha is equal to alpha is equal to Q I into F O, और मैं इसको अब ऐसे लिख सकता हूँ alpha is equal to Q I divided by F O. ये मेरे पास एक इक्वेशन आ गई टू। अब टेंजेंट बीटा मालूम कर लेते हैं। टेंजेंट बीटा किसके इक्वल होगा? टेंजेंट इक्वल होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अच्छा, अब ये आ जाए इस जगह पर, तो अच्छा ये मैं कैसे यार दोनों सामने आपके स-, ये देखें, ये बीटा है, अ, ये, ये बीटा है, बीटा के सामने ये परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो मैं परपेंडिकुलर की जगह लिखता हूँ क्यू आई, और बेस की जगह, बेस की जगह मैंने आपको बताया कि बेस कितना होता है, यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस ये रहा, पी ई के इक्वल होता है, और पी ई किसके इक्वल है, focal length of eye piece, तो इसलिए यहाँ पे आएगा एफ ई। डायग्राम को एक दफ़ा आप बनाएंगे अपने हाथ से और ख़ुद से जब करेंगे तो इंशाल्लाह आपको ये क्लियरली समझ में आएगा। और मैं और करके लिखता हूँ, tangent beta is equal to Q I divided by F E, और क्योंकि ये एंगल भी बहुत छोटा होता है इसलिए for smaller angle tangent beta equal होना चाहिए सिर्फ बीटा के, टेंजेंट ऑफ थीटा थीटा के इक्वल होता है। इसलिए अब ये जो इक्वेशन है इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, therefore tangent beta is equal to beta is equal to Q I over F E. अच्छा, अब ये मेरे पास आ गया और मैं इसे ऐसे भी लिख सकता हूँ, beta is equal to Q I divided by F E. अब ये दोनों चीज़ें मुझे पता चल गई हैं, तो मुझे अल्फ़ा की वैल्यू भी पता चल गई और मुझे बीटा की वैल्यू भी पता चल गई। ये दोनों वैल्यूज पुट कर दें इक्वेशन वन में। तो इक्वेशन वन क्या थी कि Magnification इक्वल होती है beta divided by alpha. Beta की वैल्यू इक्वेशन थ्री से यहाँ लिखें, ये आपके सामने लिखी हुई है, Q I divided by F E divided by alpha. Alpha की वैल्यू क्या है ऊपर देखें, ये रही Q I over F O. तो ये आपने लिखा Q I over F O. ये जो डिवाइड है इसको जब मल्टीप्लाई का निशान बनाएंगे तो रेसिप्रोकेट करना पड़ेगा इसको, एफ ओ ऊपर आ जाएगा, क्यू आई नीचे आ जाएगा, ये कैंसिल हो जाएंगे। तो क्या बच जाएगा आपके पास, F O divided by F E, यानी कि Magnification of a Astronomical Telescope होती है F O divided by F E, और magnification is equal to focal Length of objective divided by focal length of eye piece. अच्छा, ये फोकल लेंथ, अ, Magnification हो गई। लेंथ ऑफ द टेलीस्कोप किसके इक्वल होती है? एल। अब ये डायग्राम पर आप वापस आए, lens to lens distance length of the telescope कहलाता है। तो अब आप बताएं लेंस टू लेंस डिस्टेंस क्या हो गया। अच्छा, ये बैटरी क्योंकि कम हो गई तो ये लाइट बुझ गई है इसकी। <clears throat> इस लेंस से लेके इस लेंस तक का जो डिस्टेंस है वो कितना है, यहाँ से लेके यहाँ तक एफ ओ और यहाँ से लेके यहाँ तक एफ ई। तो मैं कह सकता हूँ कि Astronomical Telescope की जो लेंथ है वो इक्वल होती है L is equal to F O plus F E. यहाँ आप लिखेंगे लेंथ ऑफ टेलीस्कोप, ठीक है। तो ये आ गया आपका, ये हो गई आपकी Astronomical Telescope, ठीक है। ये पूरी डेरिवेशन हो गई, इसे कर लीजिए, आपका पूरा कोर्स हो गया है। न्यूमेरिकल्स की अगर ज़रूरत पड़े और टाइम मिले तो हम और कर लेंगे आज इसे। तो अब, अब ये इसकी प्रैक्टिस एक दफ़ा कर लें, बहुत आसान डेरिवेशन हैं, एक दफ़ा कर लेंगे आपसे हो जाएंगी, ठीक है। Thank you बेटा, थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़।